तो वहीं Ghaziabad रविवार को देश का छठवां सबसे प्रदूषित शहर रहा है। जगह जगह कूड़ा जलाना, बदहाल सड़कों से उड़ने वाली धूल, फैक्ट्रियों की चिमनी से निकलने वाले धुएं, खुले में हो रहे निर्माण प्रदूषण की मुख्य वजह बन रहे हैं। रविवार को शहर का AQI खराब श्रेणी में 243 दर्ज किया गया, तो वहीं सभी चारों स्टेशन का AQI भी खराब श्रेणी में रही रहा है, जबकि लोनी स्टेशन का AQI अन्य स्टेशनों के मुकाबले सबसे ज्यादा दर्ज किया गया था। शहर में 15 अक्टूबर से ग्रैप लागू हो चुका है, तो वहीं अधिकारियों की ओर से पर्यावरण क्षतिपूर्ति पर जुर्माना भी लगाया जा रहा है। इसके बाद भी अधिकारी शहर के आवासीय इलाकों से लेकर औद्योगिक इलाकों में ग्रैप का नियम लागू नहीं करा पा रहे हैं।
Ghaziabad की आबो हवा में लगातार पॉल्यूशन का जहर घुलता जा रहा है। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के आंकड़ों की माने तो Ghaziabad का air quality index 250 को पार कर चुका है। फिलहाल Ghaziabad का AQI level 256 बना हुआ है। तस्वीरें आप देखेंगे तो सुबह के समय भी हल्की धुंध चारों तरफ देखी जा सकती है। ये प्रदूषण की परत है जो Ghaziabad में इस समय पसरी हुई है, जो कि बेहद हानिकारक है। Ghaziabad की अगर वसुंधरा की बात करें तो वहां का AQI level दो सौ उनतीस ऑरेंज जोन में है। इंदिरापुरम का AQI 218 वो भी ऑरेंज है। संजय नगर Ghaziabad की बात करें तो 273 ऑरेंज जोन, जबकि सबसे ज्यादा अगर Ghaziabad में कहीं वायु की गुणवत्ता खराब है तो वो Ghaziabad का लोनी इलाका है, जहां पर air quality index 300 को पार कर गया है, यानी रेड जोन के अंदर लोनी है, जहां पर AQI level 302 बना हुआ है। और ये हवा इस समय बेहद जहरीली है। सांस लेने के लिए लोग मास्क लगाएं, डॉक्टर इस बात को कहते नजर आते हैं, और खासतौर पर बड़े बुजुर्गों के लिए ये वातावरण बेहद हानिकारक होता है, साथ ही बच्चों के लिए और जो अस्थमा मरीज हैं उनके लिए भी ये मौसम इस समय बेहद हानिकारक बना हुआ है। हालांकि नगर निगम हर साल की तरह दावे करता है, लगातार फॉगिंग मशीन से फॉगिंग कराने की बात कही जाती है, लेकिन तमाम दावे खोखले दिखाई देते हैं। हर बार दिवाली के आसपास जो AQI level है वो बढ़ जाता है। इंतजार होता है बारिश का, क्योंकि बारिश के बिना जो air quality index है वो नीचे नहीं आता है, उल्टा बढ़ता ही जाता है। तो वहीं अब दिवाली आने पर अगर क्रैकर्स यानी पटाखे जलाए गए तो इसमें और भी इजाफा हो सकता है। तो वहीं दूसरी तरफ जो पराली जलाई जाती है उसकी वजह से भी जो air quality है यानी आबो हवा है वो और भी ज़्यादा जहरीली हो रही है। यानी इस हवा के अंदर सांस लेना, ये मानिए जहर को अपने अंदर लेना है। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State, Ghaziabad.
तो वहीं दिल्ली में प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। रविवार को दिल्ली का AQI 277 दर्ज किया गया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के मुताबिक बुधवार तक हवा बेहद ही खराब श्रेणी में पहुंचने की आशंका है। आनंद विहार, वजीरपुर समेत तेरह इलाकों में हवा बेहद ही खराब श्रेणी में दर्ज की जा रही है, जबकि अन्य इलाकों की अगर खासतौर पर बात करते हैं तो हवा खराब श्रेणी में बनी हुई है। वहीं Ghaziabad में 243, गुरुग्राम में 219, नोएडा में 206, फरीदाबाद में 143 और ग्रेटर नोएडा में 124 AQI दर्ज किया गया है। वहीं बढ़ते प्रदूषण को लेकर हरियाणा सरकार भी सख्त हो चुकी है। पराली जलाने वाले केस बढ़ने के बाद प्रशासन ने और ज्यादा सख्ती बढ़ा दी है। रविवार को पहली बार तेरह किसानों को गिरफ्तार किया गया था और बाद में प्रशासन ने किसानों को जमानत दे दी थी। ये कार्रवाई कैथल जिले में हुई है।
इसी बीच ये बड़ी जानकारी।